अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert. दोस्तों, इस वीडियो में दो अपडेट आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं और लेते हैं आज का पहला अपडेट। आज का पहला अपडेट एमओआई कतर की तरफ से है। एमओआई कतर की तरफ से कहा गया है कि सीआईडी पुलिस वालों ने कुछ लोगों को कतर में गिरफ्तार करने का काम किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप लोगों को टोटल चार लोग यहाँ पर नज़र आ रहे होंगे। इन लोगों की नेशनैलिटी अरबी है। ये लोग कतर में नशा वाला सामान को गलत धंधे से बेचने का काम कर रहे थे। कतर की मुख्तलिफ जगहों पर ये लोग नशा वाला सामान को पहुंचा रहे थे, ख़रीदो फरोख्त कर रहे थे। तो सीआईडी पुलिस वालों ने इन लोगों को पकड़ लिया है। पकड़ने के बाद इन लोगों के पास से एक लाख गोली, जो कि कैप्टागोन की गोली थी, तो एक लाख कैप्टागोन की गोली को इन लोगों के कब्जे से बरामद कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, जब ये लोग गिरफ्तार हुए तो इन लोगों ने अपने जुर्म का एतराफ़ कर लिया है। इन लोगों को अब पकड़ करके पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है, जहां इनके खिलाफ में कानूनी कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों, अभी दो तीन दिनों पहले मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया था कि कतर में जो लोग इस तरह का काम करते हैं तो पुलिस वाले उसको कैसे पकड़ते हैं, किस तरह उन लोगों को जो है घात लगा करके पकड़ते हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो दो तीन दिन पुरानी वीडियो देख लीजिए, आप लोगों को मालूम हो जाएगा कि पुलिस वाले किस तरह वहाँ पर लोगों को पकड़ते हैं इलीगल काम करते हुए। दोस्तों, आप लोगों ने सुना होगा कि मोरक्को में बहुत ही ज़बरदस्त ज़लज़ला आया है। ये जुमा की रात को रात 11 बजे के आसपास में ज़लज़ला आया, जिसका जो है सात रेक्टर स्केल बताया जा रहा है, जो कि बहुत ही सख्त ज़लज़ला होता है। तो उस ज़लज़ले के आने की वजह से कतर के जो बादशाह हैं शेख तमीम बिन हमद आल सानी, तो इन्होंने मोरक्को में इमदादी सामान, इसी तरह जो इमदादी जो टीम होती है उन लोगों को भेजने के लिए ऑर्डर दिया है। इसी के साथ साथ यहाँ पर जो है ये शेख तमीम बिन हमद आल सानी की मदर है, इसने भी ट्विटर के ज़रिए वहाँ पर जो कुछ नुकसान हुआ है, जो कुछ वहाँ पर ज़लज़ला आने की वजह से लोग परेशानी में हैं, इन्होंने भी अपने जो है दुख और तकलीफ़ का इजहार किया है। यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं स्क्रीन पर आप लोगों को जो है ज़लज़ला आने की वजह से वहाँ पर क्या तबाही मची है। तो इसका अंदाज़ा आप लोग वीडियो को देख करके आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सब कुछ तहस नहस आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। यहाँ पर सब कुछ टूट गया है। कितना अच्छा खासा यहाँ पर आप लोगों को घर नज़र आ रहा होगा, लेकिन टूटने के बाद में यहाँ पर किस तरह तबाही का मंजर पेश कर रहा है। ये किसी बच्चे की कॉपी है जो कि घर गिरने के बाद में जो है सामने आ चुकी है। कैमरा मैन ने इसको जो सोशल मीडिया पर डाल करके दिखाया है कि यहाँ पर किस तरह जो है, चाहे वो तबाही से छोटे बच्चे हों या ये कि बड़े बच्चे हों, हर तरह के लोगों को नुकसान पहुँचा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बूढ़ी माई को जो कि अपना जो है सामान को उठा करके लेकर आगे बढ़ रही है और साथ ही साथ में यहाँ पर अपने टूटे हुए घर को हसरत भरी निगाहों से देख रही है। तो दोस्तों, अभी जो इस वक्त जो मोरक्को में ज़लज़ला आया हुआ है, बहुत ही सख्त परेशानी की बात है सारे लोगों के लिए। तो हम सारे लोग मिल करके ज़रूर मोरक्को को अपने दुआ में याद रखें और मोरक्को के लिए जो कतर ने जो अनाउंसमेंट किया है और यहाँ कतर से जो वहाँ पर मदद पहुँच रही है तो हमें इसकी दाद देनी चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कतर चैरिटी की तरफ से ऐलान किया गया है। कतर चैरिटी वालों ने मोरक्को में जो वहाँ पर हादसा हुआ है इसके लिए पाँच मिलियन रियाल यानी कि पचास लाख रियाल मोरक्को को देने का ऐलान किया है, जो कि बहुत ही बड़ा अमाउंट है। कतर चैरिटी वाले हमेशा इस तरह के कामों में आगे रहते हैं, चाहे वो दुनिया के जिस कोने में भी हो, वो जो है मदद करने के टाइम में किसी को मुल्क को नहीं देखते हैं, किसी मज़हब को नहीं देखते हैं, वो बिला तफरीक सबकी मदद करने के लिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप लोगों को कतर के अंदर में टावर नज़र आ रहा होगा। ये अल जाबर टावर है जो कि लुसैल में है। वहाँ पर आप लोगों को नज़र आ रहा होगा जो मोरक्को में जो ज़लज़ला आया हुआ है उसकी हमदर्दी को जताने के लिए अपने टावर पर यहाँ पर मोरक्को के झंडा को दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पर यह दिखाया जा रहा है कि वहाँ पर जो दुख और तकलीफ़ आई हुई है, मुसीबत आई हुई है, तो हम भी उनके साथ में बराबर के शरीक हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके आगे ज़रूर शेयर करें। हम मिलते हैं जल्द ही किसी नई वीडियो में। इस वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।